सुअपराह्न प्यारे छात्रों, कक्षा प्रारंभ की जाए। आपके ऑनलाइन सत्र में आपका सभी का स्वागत है। आज हम भाषा ज्ञान का अभ्यास कर रहे हैं। भाषा ज्ञान में आज हम करेंगे हमारे विलोम शब्द। आपने विलोम शब्दों का अभ्यास किया है। हम अपने शब्द भंडार में वृद्धि के लिए इन सभी का प्रयोग करते हैं। आइए देखते हैं विलोम शब्द। ध्यानपूर्वक सुनेंगे, क्योंकि जितने अच्छे से आप सुनेंगे आप इनका अधिक से अधिक कर सकते हैं।
पाशा आज बहुत खुश था। उसके पिताजी उसके लिए नए जूते लाए थे। पाशा नए जूते पहनकर खेलने के लिए गया। उसने देखा कि सड़क के किनारे एक लड़का उदास होकर बैठा है। पाशा के पूछने पर पता चला कि उसके जूते पुराने होकर फट गए हैं। पाशा ने तुरंत उसे अपने जूते दिए और वह लड़का खुश हो गया। प्रस्तुत कहानी
तो आपने सुना कहानी में बालक पहले उदास है और फिर वह खुश कैसे हुआ जब उसे नए जूते मिले। उसके पुराने जूते फट गए थे, तो नया पुराना, उदास खुश। आपने ये तो विलोम सुन लिए, पहचान में आया? हाँ बिल्कुल, कि जहाँ पर दिए गए शब्द का या पूछे गए शब्द का हम उल्टा अर्थ बता दें, उल्टा बता दे दें, तो वह होता है विलोम शब्द। आगे सुनिए,
में खुश और नए शब्दों के विपरीत अर्थ बताने वाले उदास और पुराने इन शब्दों का प्रयोग हुआ है। यह शब्द एक दूसरे के विपरीत अर्थात विलोम अर्थ बता रहे हैं।
आइए आगे बढ़ते हैं।
जो शब्द एक दूसरे का विपरीत अथवा उल्टा अर्थ
जैसे मैंने अभी आपको बताया, जो शब्द एक दूसरे का उल्टा अर्थ बता दे, उसका विपरीत बता दे, वह है आपका विलोम शब्द। वह क्या है, दोहराएँगे साथ में, विलोम शब्द यानी कि उसका विपरीत।
बताते हैं, उन्हें विलोम या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं, जैसे खुश, उदास, नया, पुराना। आइए विलोम शब्दों के कुछ उदाहरण देखते हैं। ऊँचा का विलोम शब्द नीचा है, अच्छा का विलोम शब्द बुरा है, मोटा का विलोम शब्द पतला है, मीठा का विलोम शब्द कड़वा है, आगे का विलोम शब्द पीछे है, खुश का विलोम शब्द उदास है।
ये सभी शब्द आपने प्रयोग भी किए हैं, नियमित आप इन्हें देखते भी हैं, तो आप इनसे और नया सीख पा रहे हैं कि हाँ, आपका अभ्यास हो रहा है इन शब्दों के द्वारा।
सच का विलोम शब्द झूठ है। नया का विलोम शब्द पुराना है। सुंदर का विलोम शब्द कुरूप या असुंदर है। जीत का विलोम शब्द हार है। जागना का विलोम शब्द सोना है। समझदार का विलोम शब्द मूर्ख है।
तो ये थे विलोम शब्द जिनका आप सभी ने अभ्यास किया। आपने, हम कविता कर रहे थे झरना, इससे पहले जो आपने पाठ किया, अनोखी खोज, उसमें आपने ये सभी भाषा ज्ञान में प्रयोग किए हैं। इन्हें पुनः दोहराया गया है। आगे देखेंगे। चलिए, उत्तर के लिए तैयार हो जाए, उत्तर देंगे। अच्छा अच्छा शब्द किसके साथ मिलाया जाएगा? अच्छा का विलोम। आइए ढूंढते हैं अच्छा का विलोम। अच्छा है आपका विलोम। आओ ढूंढते हैं। नहीं अच्छा यही था। अच्छा है आपका यहाँ पर और ये रहा आपके यहाँ बुरा। मिल गया अच्छा का बुरा सभी को? चलिए आगे आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए। अगला शब्द क्या है? ऊँचा। ऊँचा का है नीचा। चलिए ऊँचा का नीचा पे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। ऊँचे से नीचे पर जाने के लिए ढूंढते हैं कहाँ गया आपका नीचा शब्द, और ये मिल गया हमें नीचा भी। ये आ गया ऊँचा से नीचा, आगे पीछे, मीठा कड़वा खुश उदास। चलिए आगे बढ़ते हैं। वाह, माँ हमें प्यार देती है। माँ ने क्या दिया? प्यार। तो प्यार का विपरीतार्थी घृणा। अब जितने भी शब्द यहाँ दिए गए हैं हम उसका विपरीतार्थी भरने वाले हैं, उल्टा शब्द यहाँ पर उत्तर में जानने वाले हैं। शिक्षक हमारा डैश बढ़ाते हैं। क्या बढ़ाते हैं शिक्षक हमारा? शिक्षक हमारा ज्ञान बढ़ाते हैं। कुछ लिखने में परेशानी है यहाँ पर, लेकिन आप देख सकते हैं गौरव हमेशा झूठ बोलता है, झूठ झूठ का उल्टा सच। बच्चे ने डैश शुरू कर दिया, हंसना या रोना? तो बच्चे ने रोना शुरू कर दिया। देखा आपने, यह बड़ा वृक्ष है, छोटा के स्थान पर आपने बड़ा का प्रयोग किया। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपने क्या देखा यहाँ पर? विलोम शब्दों का अभ्यास किया। आगे देखते हैं, अगला हम कर रहे थे पर्यायवाची। पर्यायवाची आप सभी ने देखे हैं, सुने भी थे, यानी कि एक शब्द का, पूछे गए शब्द का जब कुछ और भी अर्थ हमें पता हो, एक पूछे गए शब्द का जब हम दूसरा अर्थ भी जानते हैं, दो हो, दो से ज़्यादा हो, समानार्थी में हम एक ही दे सकते हैं, एक से एक सक्षम है इसमें, उत्तर के रूप में ठीक है, लेकिन जहाँ आप पर्यायवाची की बात कर रहे हैं, पर्यायवाची में आपको उस शब्द का एक, दो दो से ज़्यादा ही आवश्यक है, दो से ज़्यादा उत्तर देना ही आवश्यक है, जैसे पेड़, वृक्ष, तरु, विटप, ये हम सभी ने किया था। तो इस प्रकार आपको उस शब्द का दो दो से ज़्यादा जो उत्तर आते हैं वही आवश्यक है। हमने किया था सूर्य, सूर्य का हमने क्या बनाया था? रवि, दिनकर। तो आइए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं कक्षा की ओर कि पर्यायवाची में हमें क्या सीखने को मिला था।
जिया और पाशा बगीचे में खेल रहे हैं। तभी जिया पाशा से कहती है,
अरे, यह वृक्ष तो देखो कितना विशाल है और उस पर बैठा हुआ विहग तो देखो। इस बगीचे के कुसुम की सुगंध तो मन मोह लेती है।
अरे, वृक्ष, विहग और कुसुम, ये तुम क्या बोल रही हो?
तो देखो किस प्रकार जिया ने पाशा से अलग अलग शब्दों का कितना सुंदर प्रयोग किया। आप भी अपनी बोलचाल की भाषा में प्रयोग कर सकते हैं। माँ, भोजन तैयार है, देखो भोजन, खाना प्रयोग किया किया ना। माँ, माता, मम्मी आप प्रयोग करते हैं, परंतु बोलचाल की भाषा में मम्मी है, लेकिन माँ का पर्यायवाची माता, जननी आपने सीखा था पिछली कक्षा में। तो देखो जिया ने किस प्रकार पाशा को थोड़ा सा परेशानी में डाल दिया कि आखिरकार ये विहग क्या है, ये बाग, बगीचा और ये विटप और वृक्ष क्या है। चलिए आइए ढूंढते हैं जिया के उत्तर को।
अरे, वृक्ष, विहग और कुसुम का अर्थ क्रमशः पेड़, पक्षी और फूल होता है। हम एक ही प्राणी या वस्तु को कई नामों से पुकार सकते हैं और इससे उनके अर्थ में कोई बदलाव नहीं आता।
सुना ना आपने, हम उस शब्द को जिसका हम प्रयोग कर रहे हैं उसको हम यदि अलग नाम से भी पुकारें वो उसका अर्थ है। अगर हम उसे अलग नाम से भी पुकारें उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता यदि हम उसे वाक्य में प्रयोग भी कर रहे हैं। ठीक है, तो आप ध्यानपूर्वक सुनते रहें।
यह शब्द एक दूसरे के समान या पर्याय होते हैं। इन्हें समानार्थी या पर्यायवाची शब्द भी कहते हैं।
भाषा के वे शब्द जो एक जैसा अर्थ प्रकट करते हैं, वे पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। आइए इनके कुछ उदाहरण देखते हैं। वृक्ष के पर्यायवाची शब्द हैं पेड़, विटप, तरु।
आप भी साथ में दोहराएँ।
पक्षी के पर्यायवाची शब्द हैं पंछी, खग, विहग। फूल के पर्यायवाची शब्द हैं पुष्प, कुसुम, सुमन। रात के पर्यायवाची शब्द हैं रात्रि, निशा, रजनी। पुस्तक के पर्यायवाची शब्द हैं किताब, ग्रंथ,
ये शब्द आप सभी ने सुने भी हैं, किताब, पोथी, ग्रंथ। पोथी आप सबने सुना होगा, कक्षा तीन में भी अभ्यास किया था, इसका हमने ग्रंथ नहीं सुना होगा। तो हम बड़ी बड़ी किताबों को जिनसे बहुत सा ज्ञान जिसमें बटा हो, लिखा गया हो, वह ग्रंथ होता है। रात, रात्रि में आसमान के तारे बहुत सुंदर टिमटिमाते तारों से आसमान भरा हुआ था। रात्रि में टिमटिमाते तारों से आसमान भरा है। निशा निशा रात प्रयोग किया ना, नाम भी हो सकता है। फूल, किस प्रकार जिया ने कुसुम शब्द का प्रयोग किया था, बगीचे के अंदर कुसुम खिले हैं। पक्षी के लिए उसने विहग का प्रयोग किया था। आप इसे नभचर भी बोल सकते हैं, आकाश में विचरने वाले नभचर। वृक्ष, पेड़, विटप, तरु, ठीक है।
पोथी। पानी के पर्यायवाची शब्द हैं जल, नीर, सलिल। समुद्र के पर्यायवाची शब्द हैं सागर, सिंधु, जलधि।
सागर, सिंधु, जलधि।
गुरु के पर्यायवाची शब्द हैं शिक्षक, आचार्य, अध्यापक।
गुरु, शिक्षक, आचार्य, अध्यापक। तो इस प्रकार आपने पर्यायवाची शब्दों का प्रयोग किया। इन शब्दों का आप अधिक से अधिक प्रयोग अपने कार्य में भी कर सकते हैं। आप जैसे जो बोल रहे हैं उसमें प्रयोग कीजिए, जल, मीठा जल, ठीक है, या आप पानी का प्रयोग कर रहे हैं। नीर बहुत कम आप अपनी बोलचाल की भाषा में करते हैं, लेकिन यदि आप निरंतर अभी रामायण और महाभारत देखें तो वहां पर इन शब्दों का आपको अधिक से अधिक प्रयोग नजर आएगा। आइए आगे बढ़ते हैं।
पर्यायवाची शब्दों का वाक्य के
तो जैसा आपके साथ डिस्कस किया गया, पर्यायवाची शब्दों का वाक्य के भाव के अनुसार ही प्रयोग किया जाता है। जैसा मैंने अभी आपको बताया कि जब हम वाक्य में प्रयोग कर रहे हैं तो आखिरकार वो पर्यायवाची शब्द क्या वहाँ पर सुचारू रूप से प्रयोग हो सकता है? अब जैसे हम बोल दें रजनी में खेलना है मुझे, वाक्य नहीं बना। मैं रात में ही खेलूँगा, वाक्य बना। रजनी आते ही मैं सो जाता हूँ, नहीं ना, नहीं बना। रात होते ही मैं सो जाता हूँ तो कहीं पर वाक्यों का परिवर्तन करना अति आवश्यक है। आसमान तारों से भरा है, आकाश में बहुत से तारे हैं, आज नभ काले तारों से चम या टिमटिमाते तारों से चमकता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आकाश, आकाश, आसमान, नभ, इन सभी में मैंने वाक्यों में परिवर्तन अवश्य किया। आगे सुने।
भाव के अनुसार प्रयोग होता है। पर्यायवाची शब्दों के ज्ञान से हमारे शब्द भंडार में वृद्धि होती है।
तो ये थे आपके पर्यायवाची। आइए कुछ इसके उदाहरण देखते हैं और कार्य करते हैं। वाह, बादल, घन, जलधर। तो ये थे कुछ पर्याय जो आपने अभी किए थे, ये तो पता लग गया। अगला चित्र आप देख रहे हैं, आंख, चक्षु, और क्या हो सकता है? पहेली के द्वारा उत्तर दें और उत्तर सोचें। तीन अक्षर का मेरा नाम उल्टा सीधा एक समान। सोचिए जरा क्या हो सकता है यह। पहचान में आया? पहचानिए। तीन अक्षर का मेरा नाम जिससे प्रारंभ होता हूँ उसी पर समाप्त हो जाता हूँ। उल्टा सीधा एक समान। नयन, फूल, अभी जिया ने जो प्रयोग किया था, पुष्प और कुसुम। चलिए उत्तर भी देख लीजिए, देख लीजिए। नयन, आप लोचन भी बोल सकते हैं। पुष्प के लिए, इस आंख के लिए आप लोचन भी प्रयोग किया जा सकता है, वह भी सही है। मेरा घर मुझे बहुत प्यारा है। आपने घर के स्थान पर सदन का प्रयोग किया, गृह का प्रयोग किया। नीले आकाश में पक्षी उड़ते हैं, जैसा अभी हमने बताया, तो आप आसमान भी लिख सकते हैं, नभ भी लिख सकते हैं। इस प्रकार हम अपने वाक्यों में इन शब्दों का प्रयोग निरंतर करते रहते हैं। डैश पूर्व दिशा में उदय होता है। सब समझ रहे हैं, सूरज की बात हो रही है तो हमने उसी का जिक्र किया है। मेरे डैश मुझसे बहुत प्यार करते हैं। पापा आपका बोलचाल की भाषा का शब्द है, तो आप पिताजी, पितृ और जनक का प्रयोग करेंगे, ये उसके पर्यायवाची है।
बगीचे की सुंदरता डैश तथा तितलियों से होती है। तो बगीचे की सुंदरता फूलों से, पुष्पों से, कुसुम तथा तितलियों के साथ हो रही है। जैसे ही डैश छाए, सभी बारिश की प्रतीक्षा करने लगे। तो जैसे ही बादल छाए, और क्या बोल सकते हैं, मेघ, घन छाए, बारिश की प्रतीक्षा करने लगे। डैश को हम चंदा मामा भी कहते हैं। चाँद चाँद को हम शशि भी कहते हैं। चाँद, शशि, इसको हम चंदा मामा कहते हैं। डैश अनमोल है, इसे व्यर्थ नहीं गवाना चाहिए। पानी, जल अनमोल है, इसे व्यर्थ न गवाओ। तो चाँद, चंद्र, शशि नए शब्द आपको आ गए। तो इस प्रकार यदि हम अपनी भाषा में बहुत से नए नए शब्दों का, शब्द भंडार का प्रयोग करेंगे, हमारी भाषा उतनी ही सरल सुगम बनती जाएगी। आप इन शब्दों का प्रयोग कीजिए, नन्हे नन्हे कई वाक्य बनाइए, इन वाक्यों के प्रयोग से आप अवश्य ही अपना और बहुत अच्छा उत्तर दे सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने ये आपके साथ क्यों शेयर किया? क्योंकि हम सभी हम सभी कर रहे थे शब्द भंडार। हमने पिछली कक्षा में शब्द भंडार किए थे, विलोम शब्द, पर्यायवाची। आप आज के अभ्यास कार्य में इन सभी शब्दों का अधिक से अधिक प्रयोग करेंगे। अगर आपको याद हो तो हमने अपनी पिछली कक्षा में झरना कविता की थी और कविता झरना में आपने क्या-क्या देखा था उसी के अनुसार आइए देखते हैं। आपने आज के अभ्यास कार्य में कविता का संदेश जरूर करना है। कविता का संदेश यदि आप करेंगे तभी आप कर सकते हैं कि किस प्रकार आप अगली कक्षा में झरना पर लिखने में सक्षम रहेंगे। तो आज के गृह कार्य में आप सबने कविता झरना का क्या संदेश है, ये इन्हीं से जुड़ा है, क्योंकि हम सबने पिछली कक्षा में जो सब किया था आपके समानार्थी, देखिए हमने वाक्यों में प्रयोग किया, बच्चों को कथा सुनना ही अच्छा लगता है, कथा कथा का समानार्थी आपने कहानी, आपने पर्यायवाची प्रयोग किए, तो आप इस प्रकार इन शब्दों का अपने वाक्यों में प्रयोग करते रहें। पहाड़ की चोटी पर बर्फ जमी है। आपको ये अगली कक्षा में सब कुछ, ये शब्द भंडार किस लिए करवाया गया है? क्योंकि अगली कक्षा में ये सब कुछ नए तरीके से सीख कर करना है, क्योंकि आपकी जितनी भाषा कौशल में निपुणता आएगी, आप अगले प्रश्न का उत्तर स्वयं कर सकेंगे। माँ खाना बना रही है, माँ को माता जी पेड़ों में भी प्राण है, आप ये प्रयोग कर सकते हैं। पाँव में चोट लगी है, पैरों में चोट लगी है, बाधाओं का सामना करो, मुश्किलों का सामना करो। तो अभ्यास कार्यों में माता पिता के साथ चर्चा करें, सोचो और बताओ। झरना हमें क्या संदेश देता है? झरना हमें क्या संदेश देता है? आप लिख सकते हैं। नियमानुसार अभ्यास करें, नियमित प्रयास करें, भाषा कौशल अच्छा बनेगा। आज की कक्षा यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।